मित्रों नमस्कार, Gyansindhu Coaching Classes में आप सबका स्वागत है। आज हम राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त के जीवन परिचय के बारे में जानेंगे। द्विवेदी युगीन कवि हैं और जन्म की बात करें इनको तो 3 अगस्त 1886 में जन्मे थे राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त। दोस्तों आपको 80 शब्द लिखने हैं, 80 शब्द लिखने हैं तो मैं आ-, 80 तियां 240 बताऊंगा आपको, तो 80 तो याद रह जाएंगे। तो 80 शब्द लिखने हैं आपको, ज़्यादा नहीं लिखना है, लंबा नहीं लिखना है, तो पॉइंट टू पॉइंट आप याद कर लीजिए। इन पॉइंट से आप वन लाइनर मतलब वो गद्य बनाते चले जाइए। जन्म 3 अगस्त सन 1886 और मृत्यु 12 दिसंबर 1964 ईस्वी को हो गई। लेकिन मृत्यु आपको अंत में लिखना है, जब इनके सारे क्रियाकलाप आप लिख देंगे तब मृत्यु लिखेंगे। स्थान चिरगांव, जिला झांसी। आप लिखेंगे राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त जी का जन्म 3 अगस्त सन 1886 ईस्वी को चिरगांव, जिला झांसी में हुआ था। इनकी माता का नाम काशीबाई और पिता का नाम सेठ रामचरण गुप्त था। इनके एक भाई जो इनके साथी कवि थे, नाम था सियाराम शरण गुप्त, और इनके गुरु आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, जो कि हिंदी गद्य के साहित्य के महान लेखक, महान आलोचक, महान निबंधकार के रूप में हमारे सामने उभर कर आए। इनकी मुख्य रचनाओं में आप 10-5 रचनाएं लिख सकते हैं। साकेत महाकाव्य, जय भारत महाकाव्य, भारत भारती, जयद्रथ वध, पंचवटी, कुणाल गीत, अंजलि और अर्घ्य, अनघ, द्वापर, रंग में भंग, यशोधरा, सिद्धराज, साकेत। साकेत के नायक लक्ष्मण और नायिका उर्मिला हैं और साकेत का अर्थ होता है अयोध्या। तो आप लोग इतना जानते हैं, जितना आपको लिखना है उतना ही आप ध्यान रखिए। फिर फिलहाल कहानी तो हम सब बताएंगे आपको, उसका सारांश टाइप में 80 शब्दों में आप अपना जीवन परिचय लिख दीजिए, बहुत अच्छे से अंक आएंगे आपके। 12 सर्गों वाला इनका साकेत महाकाव्य है, जिसमें अष्टम सर्ग बेहद महत्वपूर्ण है और वही अष्टम सर्ग आपके पाठ्यक्रम में कैकेयी का अनुताप नाम से आया है। 1903 ईस्वी में सरस्वती पत्रिका के संपादक, आ, जब कौन नियुक्त हुए? 1903 में सरस्वती पत्रिका के संपादक नियुक्त हुए थे आपके आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। तो पहले मैथिलीशरण गुप्त जी ब्रजभाषा में रचनाएं करते थे, बाद में मैं महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के संपर्क में आने के बाद खड़ी बोली में रचनाएं करने लगे। बात यह है कि एक बार की बात है, और जो सरस्वती पत्रिका के संपादक आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी थे, उनके पास मैथिलीशरण गुप्त जी, आ, ब्रजभाषा की रचनाएं लेकर के गए, तो उन्होंने इनकी रचनाओं को ठुकरा दिया। उन्होंने कहा आप खड़ी बोली में रचना कीजिए और हम खड़ी बोली के समर्थक हैं। खड़ी बोली आप जानते हैं, जो हम ये सब पढ़ रहे हैं ये सब खड़ी बोली में है।
तो उन्होंने कहा कि आप खड़ी बोली में रचनाएं कीजिए तो हम एक्सेप्ट करेंगे। तो मैथिलीशरण गुप्त जी खड़ी बोली में रचनाएं करने लगे। मैथिलीशरण गुप्त की अनुदित रचनाएं, अनुदित समझते हैं जिसका अनुवाद किया गया हो, अनुदित का मतलब अनुवाद किया गया हो एक भाषा से दूसरी भाषा में। रुबाइयत उमर खय्याम अनुदित है, ये उमर खय्याम की रुबाइयाँ जो थी उनसे इनका अनुवाद किया गया, वो उर्दू में थी, इन्होंने हिंदी में लिखा है। मेघनाद वध और वीरांगना भी इनका अनुदित काव्य है। कुछ पॉइंट्स और भी हैं मैथिलीशरण गुप्त जी के विषय में। राष्ट्रकवि कहा जाता है इनका, तो राष्ट्रकवि इनका नाम किसका दिया हुआ है? तो राष्ट्रकवि नाम महात्मा गांधी जी ने दिया था। ठीक है, तो ये खड़ी बोली के एक महत्वपूर्ण कवि हैं। हिंदी साहित्य जगत में इनको दद्दा नाम से संबोधित किया जाता है। भारत भारती इनकी महत्वपूर्ण कृति है। भारत सरकार ने इनको पद्म भूषण से सम्मानित भी किया था उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, ये भी आप नोट कर लीजिए। उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में इनको जो है सम्मानित किया गया था पद्म भूषण से। और मैथिलीशरण गुप्त जी के थोड़े बहुत नाटक भी हैं, उनको भी आप याद कर लीजिए। अनघ है, चरणदास, तिलोत्तमा, निष्क्रिय प्रतिरोध, और इनके अनुदित नाटक जो हैं स्वप्नवासवदत्ता, प्रतिमा, अभिषेक, आविमारक। ठीक है, तो गुप्त जी जो थे, मैथिलीशरण गुप्त जी स्वभाव से लोक संग्रही कवि थे। यानी कहने का तात्पर्य यह है कि अपने युग की समस्याओं के प्रति बड़े संवेदनशील थे, वो अपने युग की समस्याओं को लिखते थे। ठीक है, उनका काव्य एक और वैष्णव भावना से परिपोषित था और साथ में जागरण सुधार की राष्ट्रीय नैतिक चेतना से अनुप्राणित भी था। लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्र पाल, गणेश शंकर विद्यार्थी, मदन मोहन मालवीय उनके आदर्श रहे थे। और महात्मा गांधी तो अच्छे आदर्श थे ही। जयद्रथ वध विशेषकर और भारत भारती कवि क्रांतिकारी कवि का स्वर सुनाई पड़ता है। ठीक है, तो जैसे किसी का भी जीवन परिचय लिखना, आप उसमें थोड़ा सा तारीफ झोंकिए। पहले दो चार लाइनों में आप लिख दीजिए हिंदी के महान कवि, हिंदी साहित्य के अमर कवि, हिंदी साहित्य के महान कवियों की श्रृंखला में आने वाले मैथिलीशरण गुप्त, या हिंदी साहित्य आकाश के नक्षत्र मैथिलीशरण गुप्त, ऐसे करके आप उसमें थोड़ी सी उपमाएं जोड़ सकते हैं, थोड़ी सी तारीफ झोंक सकते हैं, थोड़ा आकर्षण बढ़ जाएगा आपके जीवन परिचय में। तो ऐसे भी कह सकते हैं हिंदी साहित्य के, हिंदी साहित्य में महाकवि, नाटककार, निबंधकार, आलोचक, अनुवादक इत्यादि रूप में, वैसे मैथिलीशरण गुप्त जी आलोचक और अनुवादक अनुवादक रहे हैं लेकिन आलोचक नहीं रहे हैं। तो मैथिलीशरण गुप्त को आप कह सकते हैं हिंदी साहित्य के नाटककार और महाकवि।
एवं अनुवादकर्ता के रूप में यशस्वी रहे मैथिलीशरण गुप्त या ख्याति प्राप्त महान साहित्यकार एवं राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त। तो इस प्रकार की आप थोड़ी सी चर्चाएँ कर देंगे तीन चार लाइनों में तो बहुत ही आकर्षण का केंद्र हो जाएगा। और उनकी माता जी वे थीं, इनके पिताजी थे, पिता एवं माता जो थीं वे वैष्णव थे, बड़ा ही धर्मपरायण दोनों लोग थे। तीन तीसरे नंबर के जो थे ये अपने जो है नहीं, तीन भाइयों में तीसरी संतान थे ये मैथिलीशरण गुप्त जी अपने माता पिता के। तो ये सब चीज़ें आप लिख सकते हैं, ठीक है। इन्होंने दो प्रकार की रचनाएं की, मौलिक एवं अनुदित। इनकी मौलिक कृतियों और अनुदित कृतियों दोनों का आप उसमें कर सकते हैं। और खंडकाव्य जो है, इनके खंडकाव्य आप ध्यान दीजिए, खंडकाव्य नोट कर लीजिए। जयद्रथ वध, भारत भारती, पंचवटी, द्वापर, सिद्धराज, नहुष, अंजलि और अर्घ्य, अजित, अर्जन और विसर्जन, काबा और करबला, किसान, कुणाल गीत, गुरु तेग बहादुर, गुरुकुल, जय भारत, युद्ध, झंकार, पृथ्वीपुत्र, वक्संहार, शकुंतला, विश्ववेदना, राजा प्रजा, विष्णुप्रिया, उर्मिला, लीला, प्रदक्षिणा, दिवोदास, भूमिभाग, इस प्रकार इसके इनके खंडकाव्य हैं। और महाकाव्य की श्रेणी में साकेत और यशोधरा दो महाकाव्य इन्होंने लिखे हैं। नाटक रंग में भंग, राजा प्रजा, वन वैभव, विकट भट्ट, विरहिणी, वैतालिक, शक्ति सैरंध्री, स्वदेश, संगीत, हिडिंबा, हिंदू, चंद्रहास, ये सब इनके जो है नाटक हैं। और कुछ मैथिलीशरण गुप्त ग्रंथावली में मौलिक और अनुदित कृतियों का संकलन भी है। बारह खंडों में वाणी प्रकाशन दिल्ली में प्रकाशित हुआ था, वो सब खैर बात की बात है। तो ये सब आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें से जो सारांश आपको याद हो गया हो बहुत अच्छी बात है। सारांश इससे भी याद कर लीजिए, आप अपनी पुस्तक में भी देख लीजिए, जहाँ से जैसा अच्छा लगे, जो जो पॉइंट्स मिलते जाएं वो आप अस्सी शब्दों में आपको देना है, पाँच नंबर का आ जाएगा, तो बहुत अच्छा रहेगा आप सबके लिए। इसी श्रृंखला में आगे हम इस वीडियो के बाद एक और वीडियो देंगे जिसमें जीवन परिचय का ही वीडियो होगा, तीन चार जीवन परिचय हम दे देंगे। देखिए, खासकर जो जीवन परिचय हैं वो महत्वपूर्ण और जीवन परिचय बस आप समझ लीजिए। एक तो मैथिलीशरण गुप्त तो आपके ही हैं, द्विवेदी युगीन हैं, भारतेंदु जी हैं, ठीक है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी। और छायावाद के अगर ले लिए जाएं तो एक दो कवि छायावाद के भी दिए जाते हैं, ठीक। तो उसमें एक एकमात्र महिला कवयित्री हैं महादेवी वर्मा जी। तो महादेवी वर्मा जी का जरूर याद कीजिए, क्योंकि महिला कवयित्री वे हैं और उनका अवश्य ही आता है, ठीक है।